Hello everyone this is Rohit Kashyap. तो दोस्तों, आज की इस video में हम एक वेल्स राइटर डायलन थॉमस की लाइफ को डिस्कस करेंगे। इनकी लाइफ को शुरू करने से पहले दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये वेल्स क्या है। दोस्तों, वेल्स ये एक कंट्री है यूके में। तो यहाँ इनका जन्म हुआ था और मैं डिटेल आपको मैं दूँगा। ये मैंने डिटेल आपको केवल वेल्स के बारे में दी है। तो चलिए अब हम बात करते हैं दोस्तों डायलन थॉमस की। दोस्तों, इनका जन्म हुआ था स्वानसी। स्वानसी एक शहर है दोस्तों वेल्स कंट्री में। वहाँ इनका जन्म हुआ था अक्टूबर टू 1914 में। इनके पिता डेविड जॉन थॉमस, ये दोस्तों एक सीनियर इंग्लिश मास्टर थे स्वानसी ग्रामर स्कूल में। ठीक है दोस्तों, ये मैंने आपको अभी बता दिया था स्वानसी क्या है, वेल्स में एक सिटी है और वेल्स क्या है, यूके में एक कंट्री है। और दोस्तों जिस आ, स्कूल में इनके पिता पढ़ाते थे, मतलब जिस स्कूल में इनके पिता सीनियर इंग्लिश मास्टर थे स्वानसी ग्रामर स्कूल में, वहीं डायलन थॉमस एजुकेट हुए थे, यानी शुरुआती शिक्षा इनकी वहीं हुई थी। इनके पिता ने दोस्तों इनको यूनिवर्सिटी ज्वाइन करने के लिए बोला भी था, लेकिन इन्होंने अपने फादर के एडवाइस को डिनाई कर दिया, मना कर दिया और इन्होंने फिर पढ़ाई छोड़ दी। और दोस्तों इसके बाद इन्होंने एक न्यूज़पेपर ज्वाइन कर लिया जिसका नाम था साउथ वेल्स इवनिंग पोस्ट। यहाँ पर एज अ रिपोर्टर इन्होंने वर्क किया। दोस्तों इस न्यूज़पेपर को इन्होंने ज्वाइन किया था 1931 में और एक साल तक इन्होंने उस पेपर के लिए काम किया था और 1932 में इसको इन्होंने छोड़ दिया। इसके बाद दोस्तों 1933 में ये पहली बार लंदन गए और तभी इनकी यानी 1933 में ही फर्स्ट पोएम पब्लिश हुई थी and death shall have no dominion. ये इनकी फर्स्ट पोएम थी जो पब्लिश हुई थी 1933 में। और 1934 में दोस्तों ये लंदन शिफ्ट हो गए। इसके बाद दोस्तों 1934 में इनका first collection of poems 18 poems publish हुआ था दोस्तों। आप कंफ्यूज ना हो, ये इनके पोएम के कलेक्शन का नाम है 18 पोएम्स। ठीक है दोस्तों, ये फर्स्ट बुक थी इनकी पोएम्स की। इस कलेक्शन का क्या नाम है, 18 पोएम्स। ये पब्लिश हुआ था 1934 में। बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, 18 पोएम्स आप ऐसा ना समझें कि 18 कविताएं, नहीं, ये इनकी बुक का नाम था 18 पोएम्स। और इसी साल दोस्तों इनको बुक प्राइज भी मिला था। और 1936 में दोस्तों इनका second collection of poem 25 poems publish हुआ था। ये दोस्तों 25 पोएम्स ये इनकी सेकंड बुक का नाम है। ठीक है, आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। तो इस वर्क के पब्लिकेशन के बाद दोस्तों ये बहुत फेमस हो गए, एज अ पोएट ये बहुत फेमस हो गए। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था 1934 में ये लंदन चले गए, तो लंदन में इन्होंने एज ब्रॉडकास्टर, प्रोज राइटर, पोइट और लेक्चरर के रूप में काम किया। इसके बाद दोस्तों इन्हें एक लड़की से प्यार हो गया था, पेमला हैंसफोर्ड जॉनसन। लेकिन दोस्तों इससे इनकी शादी नहीं हो पाई। 1937 में इनकी शादी हुई थी केल्टिन मैकनमोरा नाम की लेडी से। एक लेटर में इन्होंने दोस्तों अपनी वाइफ को बेटी बूप कहकर भी बुलाया है, तो इसको आप याद रखें, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं कि डायलन थॉमस अपनी वाइफ को और क्या कहते थे। और फिर दोस्तों इसके बाद 1938 में ये लॉघर्न आ गए। ये दोस्तों लॉघर्न वेल्स में एक टाउन है, तो वहीं जहां इनका जन्म हुआ था वेल्स में, तो शादी के बाद फिर 1938 में दोबारा ये वहीं आ गए एक टाउन में, लॉघर्न में। फिर क्या होता है दोस्तों, इनकी मैरिज लाइफ में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आती हैं, मतलब फाइनेंशियल प्रॉब्लम आती हैं, क्योंकि इनकी जो इनकम थी वो रेगुलर नहीं थी, तो इनको अपने जीवन के लिए यानी जो फैमिली प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर करने के लिए अपने फ्रेंड से पैसा उधार लेना पड़ता था। लेकिन दोस्तों ये भी हुआ था 1930s के ख़त्म होते होते, यानी 1940 आते आते आ, ये लिटरेरी सर्कल में बहुत फेमस हो गए और 1940 में ही ये लंदन चले गए। तो इसके बाद दोस्तों जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि ये एक ब्रॉडकास्टर भी थे, so he became later a highly public figure due to his radio work and readings. दोस्तों during the world war second इन्होंने यानी डायलन थॉमस ने एक ब्रॉडकास्टिंग कंपनी है बीबीसी, उसके लिए भी काम किया। और ये दोस्तों बीबीसी कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर है लंदन में, आप लोगों ने सभी ने इसका नाम सुना होगा। तो इसके कारण भी ये बहुत फेमस हुए, इन्हें बहुत फेम मिला। तो फिर दोस्तों 1940 में इनका एक बहुत ही फेमस वर्क आया जिसका नाम था portrait of an artist as a young dog. ये दोस्तों एक कलेक्शन था ऑटोबायोग्राफिकल शॉर्ट स्टोरीज़ का। और फिर इसके बाद 1946 में इनका एक और famous work death and entrance, ये दोस्तों एक कलेक्शन था पोएम्स का, ये पब्लिश हुआ। I mean to say my dear friends, ये एक बुक है, पोएट्री बुक, ओके। दोस्तों 1947 में ये इटली भी गए थे और 1949 में दोस्तों ये लॉगन वापस आ गए। फिर इसके बाद दोस्तों 1950 में ये पहली बार अमेरिका गए और दूसरी बार गए थे 1952 में और तीसरी बार गए थे 1953 में। तो दोस्तों अमेरिका के टूर इनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहे थे, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि इन्हें फाइनेंशियल प्रॉब्लम थी, लेकिन अमेरिका में इन्होंने काफ़ी पैसा कमाया और वहाँ पर ये बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ से भी मिले थे, जैसे कि ग्रेट गार्बो, मैरिलिन मोनरो और चार्ली चैपलिन। दोस्तों 1953 इनका लास्ट टूर था अमेरिका का। और दोस्तों इसी टूर के दौरान यानी 1953 में ही इनकी अमेरिका में डेथ हो जाती है न्यूयॉर्क में एक हॉस्पिटल में, जिसका नाम है दोस्तों विंसेंट हॉस्पिटल। यानी ये हॉस्पिटल है दोस्तों न्यूयॉर्क अमेरिका में, यहीं इनकी डेथ हो जाती है जब ये केवल 39 इयर्स के थे।
ऐसा माना जाता है दोस्तों कि अल्कोहलिक पॉइजन की वजह से इनकी डेथ हुई है। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था, इनकी डेथ न्यूयॉर्क में हुई थी, अमेरिका में, लेकिन इनकी डेड बॉडी को इंग्लैंड लाया गया और लॉगन में ही इनकी डेड बॉडी को दफनाया गया। चलिए मैं इनकी कुछ आपको लिटरेरी वर्क्स बता देता हूँ, जैसे कुछ फेमस पोएम्स इनकी मैं आपको बता देता हूँ, जैसे number one, and death shall have no dominion, Altarwise by Owlight. दोस्तों एक पोएम है, ओके। और next, a refusal to mourn the death by fire of a child in London, do not go gentle into that good night, in my craft and sullen art, and my different at last Fern Hill. These all are the famous poems of Dylan Thomas. दोस्तों इन्होंने कई शॉर्ट स्टोरीज लिखी थी, एसेज भी लिखे थे। जैसे दोस्तों मैं इनका एक वर्क आपको बताता हूँ, बहुत ही फेमस वर्क है अंडर मिल्क वुड। ये दोस्तों एक बुक थी जो एंड्रयू सिंक्लेयर और डायनल थॉमस ने मिलकर लिखी थी। दोस्तों ये एक रेडियो प्ले था जो पब्लिश हुआ था 1954 में, यानी इनकी मौत के बाद। और दोस्तों इनकी एक बुक है adventures in the skin trade. ये दोस्तों एक स्टोरीज का कलेक्शन है, लेकिन ये दोस्तों अधूरा रह गया, इसको ये पूरा नहीं कर पाए। तो दोस्तों चलिए मैं अब आपको एक बार इनका पूरा लिटरेरी वर्क जो थे इनके फेमस लिटरेरी वर्क बता देता हूँ। जैसे पहले पोइट्री कलेक्शन दूंगा, उसके बाद मैं प्रोज कलेक्शन दूंगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको देता हूँ पोइट्री कलेक्शन। जैसे नंबर वन इनका पोइट्री का कलेक्शन है 18 पोएम्स, ये पब्लिश हुआ था 1934 में। 25 पोएम्स ये पब्लिश हुआ था 1936 में। द वर्ल्ड आई ब्रेथ ये पब्लिश हुआ था 1939 में। The map of love 1939, new poems 1942 और इसके बाद death and entrances 1946, in the country sleep and other poems 1952, collected poems 1952 and poems 1971। ये तो दोस्तों हो गया इनका पोएट्री कलेक्शन। अब मैं आपको इनके प्रोज वर्क्स बता देता हूँ। जैसे notebooks 1934, the portrait of the artist as a young dog 1940, ये पब्लिशिंग डेट है दोस्तों। The doctor and the devils 1953, quite early one morning 1954, a child's Christmas in Wales 1954, a prospect of the sea 1955, adventures in the skin trade and other stories 1955, letters to Vernon Watkins 1957, the beach of Philissa 1964, collected prose 1969 and last early prose writings 1971. तो my dear friend, these all are the famous prose work of Dylan Thomas. दोस्तों इनके बारे में एक दो और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद video को ख़त्म करते हैं। जैसे दोस्तों Dylan Thomas was called a Keats, a Byron, an Yeats और an Eliot all in one by एल्डर ओल्सन। दोस्तों एल्डर ओल्सन ने इनको यानी डायलन थॉमस को कीट्स बुलाया है, बायरन बुलाया है, यीट्स बुलाया है और टी एस एलियट भी बुलाया, यानी सबका मिक्सचर इनको बता दिया है। दोस्तों डायलन थॉमस अपनी पोएट्री को बॉम्ब टॉम कहकर बुलाते थे, इसको और आप याद रखना। Dylan Thomas himself called his poetry Bomb Tom. My dear friends, according to Dylan Thomas, his poetry is the record of his individual struggle from darkness towards some measures of light. तो दोस्तों आज की video में हमने डिस्कस किया डायलन थॉमस की लाइफ को और उनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स को। चलिए मिलते हैं अगली video में। Thank you.